क्या चल रहा था हमारा क्वाड्रेटिक ना? हो गया सर सारा? रिकॉर्डिंग ऑन हो गई? क्या हुआ?
चैट दिख जाएगी वीडियो नहीं।
हाँ नहीं चैट बहुत है, वीडियो का क्या करना। थैंक यू। कल मैंने क्लास में जो लिखाया था एक बार वो कॉपी दूँ। मैंने आपको पाँच पॉइंट लिखाए थे ना, आप सिक्स नंबर पॉइंट लिखो। सिक्स नंबर सिक्स में लिखो, in a x square plus b x plus c equal to zero if a equal to c, if a equal to c, roots are, roots are reciprocal to, roots are reciprocal to each other. समझ आया लॉजिक आपको कि अगर कोई भी ऐसा इक्वेशन हो जिसमें ए और सी इक्वल होता है, उसके जो रूट्स होते हैं वो कैसे होते हैं? रेसिप्रोकल। ऐसा क्यों होता है आप समझिएगा। देखो रेसिप्रोकल रूट्स कैसे होते हैं आप समझना। जैसे फोर है तो फोर का रेसिप्रोकल कौन है? जैसे टू अपॉन थ्री है तो टू अपॉन थ्री का रेसिप्रोकल कौन है? इसका मतलब जो रेसिप्रोकल होते हैं ना उनका जो मल्टीप्लाई होता है वो वन होता है। रेसिप्रोकल्स का मल्टीप्लाई क्या होता है? और हमें ये पता है कि अल्फा बीटा का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है? कल मैंने बताया होगा alpha plus beta alpha into beta, नहीं बताया? कहाँ बताया अभी? अभी नहीं बताया, अभी बताना है। ये आ गया। अब देखो रेसिप्रोकल में क्या होता है, उनकी मल्टीप्लाई क्या होती है? वन। तो अल्फा बीटा की जगह क्या लिख दूँ? वन इक्वल टू कितना हो गया? तो रिजल्ट क्या आएगा? ए इक्वल टू, करेक्ट। अब ऐसा कोई भी इक्वेशन हो जिसमें ए और सी इक्वल होगा, उसके जो रूट्स होंगे वो कैसे होंगे? रेसिप्रोकल होंगे, राइट। नंबर सेवन पे आएगा। सर फोर्थ पॉइंट क्या था? अब बेटा मेरे पास क्या था फोर्थ पॉइंट, जरा बोलो।
ए अच्छा one one comma c by a वाला था। मैं बता देता हूँ अभी एक बार, रिपीट कर दूँगा मैं आपको फोर्थ पॉइंट, ठीक है। सिक्स हो गया, आगे चलें सेवन नंबर पे। सेवन नंबर लिखो। देखो सेवन नंबर पे क्या होता है आपने समझना है। इससे जो नेक्स्ट है हमारा वो क्यूबिक है, तो क्यूबिक में कुछ भी नहीं है, एक फार्मूला है। तो मैं क्या करता हूँ, क्वाड्रे-, क्वाड्रेटिक को और क्यूबिक को मिक्स करके बताता हूँ, आप, आप समझिएगा। देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होता है, a x square plus b x plus is equal to zero. अब सपोज इसके जो रूट्स हैं, इसके जो वो क्या है, अल्फा बीटा। तो इसमें दो फार्मूले होते हैं जो आप पहले से जानते हैं कि अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए होता है, और अल्फा मल्टीप्लाई बीटा क्या होता है, करेक्ट है। अब इसके बाद एट नंबर पे आओ, देखो क्यूबिक इक्वेशन क्या बोलते हैं, क्यूबिक क्या होता है, थ्री डिग्री वाला। क्यूबिक कैसा होता है, a x cube b x square plus c x plus d equal to, अब इसके रूट्स जो है वो हम ले लेते हैं अल्फा गामा, करेक्ट है। अब जरा समझना, two degree, two roots, two formulas, समझ गए। यानी जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है उसकी डिग्री कितनी होती है, टू होती है, इसलिए उसके कितने फार्मूले होते हैं, दो ही फार्मूले होते हैं, और उसमें दो रूट होते हैं, करेक्ट। थ्री डिग्री, थ्री फार्मूलाज और थ्री रूट्स। अगर थ्री डिग्री का क्वेश्चन है तो कितने रूट होंगे, थ्री रूट होंगे, और उसमें फार्मूले भी कितने होंगे, थ्री। फार्मूले कैसे बनते हैं, पहला सिंगल सिंगल का sum, alpha plus beta plus gamma, फिर दो दो का, जैसे alpha beta, beta gamma, gamma alpha, फिर तीनों का कॉम्बो अल्फा बीटा गामा, ऐसे चलते हैं। अच्छा देखो बेटा, पहला फार्मूला वही होता है जो इसमें होता है। इसमें फर्स्ट क्या है, माइनस बी अपॉन ए, फिर क्या होगा, सी अपॉन ए, नेक्स्ट क्या होगा, और अगर फोर वाला होता तो फिर ई अपॉन ए, फिर माइनस एफ अपॉन ए, समझ गए। अगर मान लो आपको टू डिग्री और थ्री डिग्री आता है और आपको फोर डिग्री का क्वेश्चन भी आ गया तो भी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि सबका सम हमेशा माइनस बी अपॉन नहीं होता है, और सबका प्रोडक्ट में जो कांस्टेंट, इसमें कांस्टेंट कौन है, डी, तो डी अपॉन ए होता है, और इसमें कांस्टेंट कौन था, सी, तो इसमें क्या होता है, सी अपॉन, और प्लस माइनस अल्टरनेट चलते हैं, प्लस माइनस कैसे चलते हैं, लेकिन हमारे यहाँ क्यूबिक तक ही है, इसलिए मैं क्यूबिक तक ही बताऊंगा। हो गया एट नंबर, नंबर नाइन डालू।
नंबर नाइन, नाइन पे लिखो, हटा दूं, लास्ट में फोर रिपीट करना है दस तक होने के बाद, है ना। नाइन नंबर पे लिखो, formation, formation of equations. Formation of, formation क्या होता है? जैसे मान लो कि एक तो होता है कि हमें इक्वेशन दिया और हमने क्या किया, अल्फा बीटा को फाइंड किया, और if the roots are given then अपने को क्या करना है, इक्वेशन को फॉर्म करना है। तो ये वाला जो सिचुएशन होता है आप याद रखिएगा, x square minus alpha plus beta x plus alpha beta, ये टेंथ में पढ़ा था क्या, x square minus sum of the roots multiply by x plus product of the roots. तो इससे किसका फॉर्मेशन होगा, कौन सी इक्वेशन का, टू डिग्री वाली का, क्वाड्रेटिक, और थ्री डिग्री वाली का भी हो जाएगा। देखो x cube minus alpha plus beta plus, और यहाँ क्या आएगा, एक्स स्क्वायर, एक्स क्यूब के बाद एक्स स्क्वायर आता है, फिर माइनस के बाद प्लस आता है, alpha beta, beta gamma, gamma alpha, और साथ में क्या आता है, एक्स आता है, और अब प्लस के बाद minus alpha beta gamma is equal to, ये होती है formation of equation. If the three roots are given, अगर तीन दे रखे हैं use this formula, if two roots are given then use this formula. अब इसमें कुछ एक चीजें और होती हैं, नंबर टेन पे आ जाओ। यार हमारे पास दो ही चीजें होती हैं, one is alpha plus beta, other is alpha into beta. लेकिन ये बहुत सारी चीजें पूछ लेता है हमसे, जैसे find the alpha minus beta, find the alpha square plus beta square, find the alpha cube plus beta cube. तो वो सारी चीजें हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो उसके लिए कुछ फार्मूले होते हैं, वो आप लिख लीजिएगा। लिखो फार्मूलाज। देखो अगर आपसे पूछा क्या अल्फा स्क्वायर प्लस, तो आपने फार्मूला अप्लाई करना है alpha plus beta whole square minus two alpha beta, correct है? क्योंकि हमारे पास किसी भी इक्वेशन में क्या होता है, we have the two things only, one is alpha plus beta, other is, तो ये तो हमारे पास होगा ही होगा। और अगर हमें क्या चाहिए, alpha square plus, then use this formula. अगर आपको चाहिए अल्फा माइनस बीटा, जो सबसे ज़्यादा यूज होता है, अल्फा माइनस बीटा का फार्मूला होता है alpha plus beta whole square minus four alpha beta. इस वाले फार्मूले से आप क्या फाइंड करते हैं? डिफरेंस ऑफ द रूट्स। क्या फाइंड करते हैं? डिफरेंस ऑफ द रूट्स। तो ये फर्स्ट है और ये सेकंड नंबर है। थर्ड पे आ जाओ। थर्ड है alpha cube plus beta cube. इसके लिए आप अप्लाई करना alpha plus beta whole cube minus three alpha beta into alpha plus beta. इससे क्या आ जाएगा? Alpha cube plus beta cube. और इसके अलावा भी अगर कुछ पूछा तो आपको हाथों हाथ बनाना ही पड़ेगा। जैसे मान लो वो फोर पे चला जाए, फाइव पे चला जाए, तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, उसको वहीं पर देखना पड़ेगा भी क्या सिचुएशन है, तो वो फार्मूला अपन बना लेंगे। मतलब मेन जो फार्मूले होते हैं वो इसमें ये तीन होते हैं जिनकी हमें ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। ओके, टेन के टेन हो गए सारे के सारे आगे इसमें, मेरे हिसाब से कुछ रहा नहीं है। फिर भी आप दो चार लाइन छोड़ देना थ्योरी में, अगर कोई नई चीज़ आ गई अंदर तो मैं आपको वापस पलट के लिखा दूंगा। फोर नंबर वाला जो आर्टिकल था वो एक बार मैं फिर से उसको रिपीट कर देता हूँ। देखो मैंने बताया था नंबर फोर पे मैंने लिखाया था कल आपको कि in a quadratic equation, quadratic equation a x square plus b x plus c equal to zero, if a plus b plus c equal to zero, if a plus b plus c equal to zero, then roots of roots of quadratic equation are 1 comma c by ये उसके क्या होते हैं? रूट्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम कोई भी एक इक्वेशन लिख लें, जैसे eleven x square minus twenty three x plus twelve equal to zero, ठीक है ना। अगर मैं यहां पर चेक करूं, हेयर ए कितना है eleven, b is minus twenty three, c is twelve, तीनों का सम क्या हो गया जीरो। तो मेरे हिसाब से जो इसका सॉल्यूशन बनेगा वो बनेगा वन कॉमा सी। सी कितना है बोलो ट्वेल्व, और ए कितना है सॉल्व हो गया। लेकिन अगर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो सॉल्व करके भी देख लें, जिससे आपको यकीन हो जाए कि मैंने जो आपको बताया वो सही है, है ना। तो सॉल्व करने के लिए 11 और 12 क्या होता है, 23 होता है। तो इलेवन एक्स स्क्वायर माइनस कितना, इलेवन एक्स माइनस और plus twelve equal to zero. Eleven x common लिया, x minus one minus twelve common लिया, x minus one, one bracket is x minus one, other is eleven x minus twelve, x minus one equal to zero. तो एक्स कितना आ गया, तो वन रूट इज वन और eleven x minus twelve equal to zero और एक्स क्या आ जाएगा, twelve upon eleven. Right, exercise शुरू करते हैं। नेक्स्ट एक बुक दे दो, पेज नंबर बोलो, पेज नंबर कितना है। देखो समझना, इसमें हिट एंड ट्रायल का बहुत ही कम यूज है, तो आपको अच्छे से समझना है और आज के आज ही इसको आप जा करके सॉल्व कर लेना। करते हो ना रोज का काम रोज। ये है two x square, two x square plus eight x minus कितना है, is equal to zero. Question number one है। हेयर ए क्या है बोलो, टू, बी कितना है एट, व्हाट इज सी, है ना। क्वेश्चन रीड करो, क्वेश्चन कहता है roots are equal, roots are, अब आपको पता है कि जब रूट्स इक्वल होते हैं तो कंडीशन होता है डी इक्वल टू जीरो और डी होता है B square minus four A C equal to, अब देखो बी कितना है एट, इसको राइट साइड में ले जाओ इक्वल टू फोर, ए क्या है two, what is C minus m cube, correct है, माइनस एम क्यूब, सिक्सटी फोर और फोर टू जा एट इसके अपॉन में आ गया और माइनस कितना आ गया एम क्यूब, है ना। एट एट जा सिक्सटी फोर, एट एट जा सिक्सटी फोर। क्या बना ये? M cube is equal to minus eight. मैंने माइनस को शिफ्ट कर दिया। अब देखो माइनस टू का होल क्यूब क्या होता है? माइनस एट, और ये एम क्यूब है। और पावर्स जब सेम होती हैं तो हम क्या करते हैं, बेस को कंपेयर कर लेते हैं। तो m की वैल्यू कितनी आ गई? माइनस टू आ जाएगी। बोलो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? ऑप्शन डी करेक्ट है। सॉल्व हो गया, समझ आ गया है? इजी था? अरे बोलो क्या हुआ, मुश्किल है क्वेश्चन? दोबारा बताऊं? है, आवाज नहीं आई ना आपकी अच्छे से मुझे। अभी भी देखो एक ही बच्चा बोल रहा है यस। चलो चलो ठीक है ठीक है, इतनी जोर से भी नहीं चिल्लाना कि मैं उठ जाऊं। <laughs> हैं, वापस बता देता हूं, एक बार नोट कर लो। आपने कल जो मैंने कंसेप्ट दिए थे वो लर्न किए, उसमें बेटा एक चार्ट बनाया था, वो चार्ट देखो जरा। उस चार्ट में लिखा हुआ है कि d ग्रेटर देन जीरो तो roots are real and unequal, और d equal to zero roots are real, है ना। और d क्या होता है? B square minus four A C होता है, ठीक है। मैं एक पेज और लेता हूँ और दोबारा से कैलकुलेट करके बता देता हूँ, ओके, आप समझ लेना, फिर उसको क्लीन कर देंगे। देखो है किसके जितने नोट्स लिखाए हैं ना आने लग गए। नहीं उससे समझा नहीं मैं आपकी बात, एक मिनट, मैं कुछ नहीं दबाने जा रहा हूँ, मैं जो काम कर रहा हूँ मुझे वो करने दो, वो टेक्निकल स्टाफ का काम है। मैंने आपको बोला था आप उनको बोल देना साथ वाले रूम में, जो आपके ऑपरेटर आते हैं ना, हैं। फिर अब आप कुछ नहीं किया, क्योंकि एक्चुअली क्या होता है मैथ में थोड़ा पीडीएफ में इजी रहता है पढ़ना, वीडियो उसी का देखा जाए जिसकी, क्योंकि क्लास में पढ़ा हुआ होता है ना आपका, तो आपको ज़्यादा वीडियो की जरूरत नहीं पड़ती है। वीडियो की जरूरत उसे पड़ती है जो पहली बार पढ़ता है। चलो ये आपका और आपके इंस्टीट्यूट के बीच का मामला है, मैं मेरा, हाँ आगे ना, ये कहाँ से आए?
कौन करेगा स्कैन? अरे भाई साहब प्लीज वो बाद में कर लेना आप, ठीक है ना, वो तो कभी भी कर सकते हो ना। हाँ देखो ना, मुझे फोर्टी क्वेश्चन कराने, टॉपिक कंप्लीट करना है। कितने क्वेश्चन है इसमें? फोर्टी फोर कराने हैं, देखो चार बढ़ गए। क्या सारे मैं कराऊँगा? मैंने आपको बोला आपको कुछ नहीं करना, आप हाथ बाँध के सिर्फ समझते जाओ धनाधन। आप घर पे जाना और फोर्टी फोर की सीट पूरी सॉल्व करना, और आपको पक्का आज प्रॉब्लम थोड़ी ज़्यादा आने वाली है। डाउट, फिर जो डाउट है उनको वापस से आप रिपीट कर लेना, उसके बाद भी जो डाउट बचे वो यहाँ ले आना, ठीक है। अभी तो पार्टी शुरू हुई है यार, अभी तुम पहले क्वेश्चन को ही रिपीट करा रहे हो। देखो इधर देखो, टू एक्स स्क्वायर प्लस कितना है एट एक्स और minus is equal to, question है कहता है roots of the equation are equal. तो मैंने कल आपको बताया था कि रूट अगर इक्वल होते हैं तो कंडीशन होता है डी इक्वल टू जीरो, और डी क्या होता है B square minus four A C. तो इसे मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, B square is equal to, अब समझो आप, एक्स स्क्वायर का जो कॉफिशिएंट होता है इसे ए बोलते हैं, और एक्स का जो कॉफिशिएंट होता है डेट is B, और ये जो कांस्टेंट टर्म होता है इसे हम क्या बोलते हैं सी। अब देखो बेटा बी, बी क्या है एट, एट का स्क्वायर, करेक्ट लिखा, फोर मल्टीप्लाई ए, ए कितना है टू, सी बोलो क्या है minus M cube, four two जा एट और टू से टू, माइनस मैंने शिफ्ट कर दिया, माइनस एट इक्वल टू क्या आ गया एम क्यूब। अब देखो एट टू का क्यूब होता है और माइनस एट माइनस टू का क्यूब होता है, और अगर पावर सेम होती है तो हम बेस को क्या कर लेते हैं कंपेयर कर लेते हैं। बोलो समझ आ गया अब तो आपको? चलो हो गया, वापस चलते हैं क्वेश्चन नंबर किस पे, टू पे, सही है। क्वेश्चन नंबर टू बोलो क्या है, देखो बहुत खतरनाक है बिल्कुल। टू पावर कितना है टू एक्स प्लस थ्री, आगे बोलो माइनस थ्री स्क्वायर into two power x, आगे बोलो, प्लस वन इक्वल टू, देखो मैं इसे कैसे सॉल्व करूँगा, ध्यान देना। मल्टीप्लाई में क्या होता है, पावर प्लस हो जाती है, तो अगर मैं इसे ऐसे लिखूं two power three dot two power x का होल स्क्वायर, समझ आया क्या? कैसे कैसे समझ आया? दोबारा बता रहा हूं, देखो अलग से बता रहा हूं। टू पर कितनी पावर है, प्लस थ्री। पहले मैंने इसके दो टुकड़े कर दिए, एक टू पावर टू एक्स और दूसरा टू पावर थ्री। अब ये जो डिजिट है इसको ऐसे लिखा टू पावर एक्स का होल स्क्वायर। अभी बात समझ में आई क्या? क्योंकि एम एन होता है ना अगर, तो उनका मल्टीप्लाई हो जाता है, किसी को भी अंदर रख सकते हैं और किसी को भी बाहर। अब देखो आगे कुछ नहीं चेंज करना, minus three square dot two power x plus one equal to zero. Let लिया, क्या लिया, टू पावर एक्स को मैंने वाई लिया, टू पावर एक्स को क्या लिया, वाई। अब देखो टू का क्यूब क्या होता है, एट, वाई स्क्वायर, थ्री का square nine, y plus one is equal to zero. समझ आ गया? अब क्या करोगे, सॉल्व। जो सॉल्व करेगा आप समझना, एट और one nine minus nine zero. ऐसा कोई भी इक्वेशन ध्यान से सुनना जिसमें a plus b plus c zero होता है उसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं होती है। अगर आप सॉल्व करोगे तो आपकी पाँच लाइनें और जाएँगी, सॉल्व करने में आपको फैक्टर करने पड़ेंगे। लेकिन अगर आपको थ्योरी याद है और आपने उसको एक बार अच्छे से अप्लाई किया हुआ है तो आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आएगा। और इसमें a plus b plus c कितना है, जीरो है। और जब a plus b plus c zero होता है तो उसके रूट्स होते हैं one comma c upon a होते हैं ना। तो बेटा इसकी वैल्यू बनी y इक्वल टू वन और y equal to c upon a. Any problem? One by, कोई बात नहीं, इसको घुमा देता हूं अब, ठीक है, हो गया। अब y क्या था, टू पावर x था। अब देखो y था टू पावर x, तो two power x equal to कितना हो गया, वन। और दूसरा क्या था, y equal to कितना था? वन बाई, इसको लिखो बेटा two power x equal to two power zero, और x कितना आ जाएगा? ज़ीरो। और two power x equal to two power minus three, और x क्या आ जाएगा? और ये आपके आंसर हैं, चेक करो, ज़ीरो कोमा माइनस थ्री। एक और मेथड था, उसे हिट एंड ट्रायल बोलते हैं। क्या वो भी बता दूँगा, लेकिन ये सॉल्यूशन है। ये क्या है? सॉल्यूशन है। कौन सा ऑप्शन आया इसका? ऑप्शन डी। ये ऑप्शन डी है, लेकिन मैं आपको एक बार किससे बता देता हूँ, हिट एंड ट्रायल से भी आप इसको किस तरह से ट्राई करोगे। देखो समझो, देखो इसमें क्या है, टू पावर, टू पावर कितना है, हिट एंड ट्रायल लिख देता हूं ऊपर। आप एक और मेथड यूज कर सकते हो, अगर आप सॉल्व कर सकते हो तो बढ़िया, अगर आप नहीं कर सकते हो तो भी आप क्वेश्चन तो सॉल्व कर ही लोगे। माइनस कितना था यहाँ पर और टू पावर कितना था, two power x plus one था ना, प्लस वन। अब देखो बेटा, जितने ऑप्शंस हैं, जितने भी, उनको मैंने रीड किया, जीरो वन टू थ्री और माइनस थ्री, यही है। क्या क्या है उसमें? एक जीरो है, वन है, टू है, थ्री है, ये सारे के सारे डिजिट हैं ऑप्शंस में। तो मैं शुरू से शुरू करता हूँ जीरो से, पहले मैं जीरो रखता हूँ, अगर जीरो सेटिस्फाई, उसमें से दो दो का कॉम्बो है ना, तो पहले मैं अगर जीरो रखूँ, किसकी जगह जीरो रखूँ, एक्स की जगह रखो जीरो, तो बचा थ्री, क्योंकि zero plus three three, three का square, two power zero plus one, सही है। टू पावर थ्री हो गया एट, थ्री पावर टू हो गया नाइन, और टू पावर जीरो क्या होता है वन, और plus one, eight minus nine plus one क्या आ गया जीरो। तो इसका मतलब एक ऑप्शन कौन है, जीरो। तो पहले मैंने किस पे टिक कर दिया, जीरो। अब इसमें जीरो के बाद कौन है, वन। अब आप वन पुट करो तो देखो फटाफट करना पड़ेगा आपको, नहीं टाइम बहुत लग जाएगा। देखो वन रखोगे तो टू प्लस थ्री कितना हो गया फाइव, टू पावर फाइव हो गया thirty two, two power one two, और ये हो गया नाइन और प्लस वन, और ये जीरो नहीं होता, नहीं होता ना, तो ये फेल हो गया, हो गया। अब रखो टू, टू टू जब फोर और थ्री कितना हो गया? सेवन। टू पावर सेवन होता है वन ट्वेंटी एट। क्या होता है? टू पावर टू फोर और three power two nine, nine four जा थर्टी सिक्स प्लस वन, ये भी ज़ीरो नहीं होता, फेल। अब क्या आ गया? थ्री, थ्री टू जा सिक्स और थ्री नाइन, टू पावर नाइन होता है फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। जैसे मुझे याद है, याद है ना, मैंने आपको सीरीज लिखकर भी दी थी जबकि। और थ्री इसमें रखोगे, टू पावर थ्री होता है एट और थ्री पावर टू होता है नाइन, एट जा सेवेंटी टू प्लस वन और ये भी ज़ीरो नहीं होता, खत्म। बचा कौन? माइनस थ्री रखोगे तो माइनस थ्री टू जा minus six, minus six plus three क्या आ गया? Two power minus three, minus three power two into two power कितना? माइनस थ्री और प्लस क्या? वन। चेक करो इसको, वन अपॉन एट माइनस का नाइन अपॉन एट और प्लस वन, ये बन गया। देखो वन में से नाइन माइनस किया, minus eight upon eight plus one, तो कितना आ गया? ज़ीरो। बात एक ही है, हिट एंड ट्रायल में भी उतना ही टाइम लग जाएगा जितना आपको सॉल्व करने में लग जाएगा। समझ गए? तो कोई भी मेथड आप यूज करें, ठीक है, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ, क्वेश्चन नंबर कितना आ गया? थ्री। हटा दो इसको। देखो थ्री क्या है, ध्यान से समझना। जैसे मैं आपको कुछ एक चीजें बताता हूँ, जैसे एक क्वेश्चन है कोई, y equal to x power x power x power x power x चलता जाए ऐसा। तो जब हम इसको रीड करते हैं, क्या करते हैं? रीड। तो कैसे रीड करते हो आप? X power x power x। अगर मैं इसमें से एक स्टेप को छुपा लूं तो भी आप क्या पढ़ोगे? वो का वही पढ़ोगे। यानी इसका मतलब ये हुआ कि क्या मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ, y equal to x, और जब ये पूरा भी तो वही है तो x power y ऐसे लिख सकता हूँ। चलो सिंपल, एक बोरी गेहूँ में से निकाल लो एक गेहूँ, एक दाना, क्या बचा? एक बोरी गेहूँ। क्यों? क्योंकि उसमें क्या है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ ग्रेन्स है उसके अंदर, है ना। तो ऐसी जो सिचुएशन होती है तो उसमें क्या होता है कि अब जैसे एक बाल्टी पानी, उसमें से निकाल लिया एक बूंद पानी, तो भी क्या बचा? एक बाल्टी पानी, यानी पूरे का पूरा सीरीज वही बचता है। तो हमें क्या करना होता है इसमें, आप समझ रहे हैं, एक स्टेप को हाइड करना है, छुपा लेना है, और फिर बाकी को पलट के क्या लिख देना, वाई। अब अपना क्वेश्चन देखो, देखो उसने कैसे बनाया, समझना। फोर, प्लस क्या है? वन अपॉन फोर, फिर फोर में प्लस किया वन अपॉन फोर, फिर फोर में प्लस किया वन अपॉन फोर, है ना। अगर मैं इसको पूरे को क्या लिख लूं, वाई, अब समझना y equal to four plus one के अपॉन में फिर वो की वही सीरीज आ गई पूरी की पूरी, तो क्या लिख देंगे पलट के वाई। तो आपने पूरा क्वेश्चन नहीं लिखना है, आपने यहां से लिखना है। क्वेश्चन नंबर कितना है बोलो, थ्री। तो अब आपका थ्री नंबर क्या बन गया, y is equal to four plus one upon y. Y से मल्टीप्लाई कर लो, y square equal to plus one. देखो बेटा वाई स्क्वायर माइनस कितना, फोर वाई इक्वल टू कितना, वन। ध्यान से समझना, इसके ना फैक्टर नहीं होंगे, क्या नहीं होंगे इसके, और जब फैक्टर नहीं होंगे तो क्या करोगे, एक क्वाड्रेटिक फॉर्मूला यूज कर सकते हो, लेकिन ये बहुत सिंपल है। आपको y माइनस टू का होल स्क्वायर आता है, कर सकते हो ना, बोलो क्या होगा अगर आप y माइनस टू का होल स्क्वायर ट्राई करोगे तो क्या आएगा, y square plus four minus four y, यही आएगा ना। इसमें से मेरे पास वाई स्क्वायर भी है और माइनस फोर वाई भी है, तो एक फोर यहाँ ऐड कर दूं और एक फोर यहाँ ऐड कर दूं, तो लेफ्ट साइड क्या बन गई, y माइनस टू का इक्वल टू क्या आ गया, five. y minus two is equal to under root, और अंडर रूट से पहले क्या आता है, और y equal to two plus minus root five. Option बोलो कौन सा ऑप्शन है, बी या D? D none of these आएगा ना, क्योंकि अच्छा टू प्लस माइनस, सॉरी उसने एक ही दे दिया ना, उसने प्लस ही लिया, कोई बात नहीं। तो आप कौन सा ऑप्शन दोगे इसको, ये लो, उसमें से प्लस वाला आ रहा है। क्या समझ में आया आपको? तो मैंने क्या बोला, आप एक बार आज अच्छे से समझो और उसके बाद जाकर के घर पे सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व करो, और उसमें से जितने फिर आपको डाउट बनते हैं उनको वापस अपने आप सॉल्व करो पीडीएफ देखकर या वीडियो से, और फिर भी जो डाउट बनते हैं वो ले आओ कि भाई खुद से भी समझ में नहीं आ रहे, हमने दो ट्राई मार लिए, फिर उनको वापस लेना, क्वाड्रेटिक सीख जाओगे। क्वेश्चन है बेटा डी, डी क्यों होगा, बी है ना, तो कोई बात नहीं, उसने दो में से एक ही दिया है, है ना। अगर मान लो प्लस, अब आप समझे नहीं कितने आंसर है दो, अब उसने एक दिया है तो वो भी आंसर तो है ही ना, तो इसलिए पीछे कितने दिए उसने? रूट्स दो होते हैं, डन है, लेकिन दो ऑप्शन तो नहीं ना। जैसे मान लो एक में टू प्लस रूट फाइव होता है, एक में टू माइनस रूट फाइव होता है, तो जो आंसर है वो तो अवेलेबल है ना हमारे पास में। अब वो हमसे एक पूछना चाहता है या दो पूछना चाहता है, वो तो उसकी मर्जी है ना बेटा। हाँ, क्वेश्चन पेपर में अगर आप क्या कराएँ कराएँ, वैसे इसने दिया तो कंफ्यूजिंग है थोड़ा सा, क्योंकि ए में भी प्लस माइनस था, सी में भी प्लस माइनस था, तो बी में भी प्लस माइनस होना चाहिए था, लेकिन आप बी के साथ ही जाओगे क्योंकि आपका आंसर तो मिल रहा है, दोनों आंसर्स में से एक तो आपको मिल ही रहा है, तो दोनों ऑप्शन होंगे। क्वाइट प्लीज, क्या कह रहे हो? किसकी? मैं आपकी बात से एग्री हूँ, समझ गए? मुझे भी पता है कि इसके कितने आंसर हैं, दो, लेकिन उसमें से ऑप्शन सी में एक दिया है तो वो आंसर तो है ना, आप समझ गए? आंसर तो है ना, तो आपको सी देना पड़ेगा, या फिर सी में आप करेक्ट कर लो, माइनस और लगा लो, माइनस और लगा लो सी में, कंफ्यूजन खत्म। अब डन, अब सी बन गया, हाँ सॉरी बी बन गया, बी में माइनस और लगा लो, ठीक हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ, नंबर कितना है? फोर। ध्यान से समझना, ये इजी है। क्वेश्चन बोलो, टू एक्स स्क्वायर माइनस कितना है और माइनस इक्वल टू, ध्यान देना बेटे, ए कितना है, what is B, C is right, alpha plus beta क्या होता है, minus B by alpha beta क्या होता है, सी बाई ए। तो ये कितना बन गया, टू प्लस टू। फार्मूला क्या होता है, माइनस तो फार्मूले में है और बी बाई ए, और बी की वैल्यू भी किसकी है, माइनस की। किसका वैल्यू चाहिए बोलो, फार्मूले पे जाओ जो आज दिया है, alpha square plus beta square का क्या फार्मूला है, माइनस टू अल्फा। अब देखो अल्फा प्लस बीटा कितना है मेरे पास, two minus two, alpha beta की value minus three by two, minus बिल्कुल मत भूल जाना, टू का स्क्वायर फोर, टू से टू कैंसिल हो गया, माइनस और माइनस का multiply plus four plus three seven. Option बोलो डी, ये लो सॉल्व हो गया, समझ आ गया। Read the next, read the next question number five आ रहा है, हटा दूं इसको।
हम्म बोलो फाइव क्या है? देखो फाइव में कुछ नहीं करना आपने, मैंने आपको फॉर्मूला लिखाया था formation of equation, x square minus alpha plus beta x plus alpha beta is equal to zero, x square minus, बोलो अल्फा प्लस बीटा कितना है? Minus two, what is alpha beta? Minus three. कोई प्रॉब्लम? एक्स स्क्वायर कितना बना? Plus two x minus three equal to, option बोलो डी, सारे बी हैं क्या? क्वेश्चन नंबर सिक्स, देखो वापस वही आ गया, x square minus p plus four x, यही क्वेश्चन है, प्लस क्या है? Two p plus equal to, ध्यान देना बेटा, हेयर ए कितना है? ए बोलो one, what is B? Minus p plus four and C is two p plus five. A B C लिख लिया। क्या चाहता है क्वेश्चन? इक्वल रूट्स, ऐसे ही लिखा हुआ है। इक्वल रूट्स आते ही D equal to zero, equal roots जैसे ही आएँगे क्या लिखोगे? डी इक्वल टू जीरो। क्या बताया था मैंने? बी स्क्वायर माइनस को मैंने बोला था इक्वल टू कर देना, ऐसे ही बोला था। बी, बी कितना है? माइनस पी प्लस फोर का whole square, B square is equal to four A, A क्या है? वन, सी कितना है? Two p plus five, value put कर दी, होल स्क्वायर करना आता है, P square plus eight p plus sixteen, four two जा एट पी प्लस कितना? ट्वेंटी, एट पी से एट पी, तो क्या हो गया? माइनस का स्क्वायर माइनस दो बार मल्टीप्लाई होकर प्लस बन जाएगा, इसलिए मैंने उसको कुछ लिखा ही नहीं। अब क्या हुआ? फोर बन जा, फोर का मल्टीप्लाई ब्रैकेट के अंदर कर दिया, फोर टू जा एट और फोर फाइव जा ट्वेंटी, पी स्क्वायर ट्वेंटी में से सिक्सटीन माइनस किया four, P is equal to under root four plus minus two plus minus two, कौन सा ऑप्शन आ गया? सी। समझ आ गया आपको? चलो आपके लिए सीढ़ियां बनाता हूँ।
ठीक है, इस तरह से आपका क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन रीड करो। क्वेश्चन नंबर कितना आ गया? सेवन। अब देखो, अब मैं एक क्वेश्चन भी नहीं लिखूँगा, सीधा आप बुक में से देखकर मुझे बताएँ ए कितना है? वन, बी क्या है? टू पी, सही बोला है ना? और सी कितना है? बोलो क्या चाहता है क्वेश्चन रीड करो। रूट्स आर रियल, चार्ट देखो बेटा, वो रूट्स आर रियल के लिए चार्ट है। हाँ अच्छी बात बोली आपने, रियल दो जगह होता है, डी इक्वल टू जीरो में होता है रियल एंड इक्वल, और डी ग्रेटर देन जीरो में होता है रियल एंड अनइक्वल। लेकिन मुझे इक्वल अनइक्वल से क्या लेना है, मुझे तो रियल से मतलब है। तो रियल दो जगह था, डी ग्रेटर देन जीरो और इक्वल टू जीरो। डी क्या होता है? बी स्क्वायर का फोर ए सी ले जाओ कहाँ? राइट साइड में, कैलकुलेशन करने में आसानी रहती है। बी क्या है? बी बोलो, टू पी माइनस वन का whole square four A C, any problem? Whole square करो, four P square minus four P plus one और four P square, four P square से minus four P greater than equal to minus one. अब देखो four P less than equal to one, P less than equal to one upon four. बस कईयों को प्रॉब्लम हो गई, मुझे पता है कहाँ प्रॉब्लम हुई है, मुझे ये बता दो आप। यहाँ हो गई ना, ये साइन कैसे चेंज हो गया, मैं समझाता हूँ, समझना, समझ लो। साइन दो बार ही चेंज होता है, कब? अगर माइनस से मल्टीप्लाई या डिवाइड कर दें या रेसिप्रोकल कर दें। देखो समझो, माइनस तीन और माइनस दो में कौन बड़ा है ये जानते हो, चलो अच्छी बात है। अगर मैंने माइनस से माइनस कैंसिल कर दिया तो क्या हो जाएगा, समझ आ गई बात?
अगर किसी भी किसको, इसको बोलते हैं इनइक्वेशन। एक होता है इक्वेशन, इक्वेशन वो होता है जिसमें इक्वल टू आता है, जिसमें greater than, less than, not equal to आता है, उसे बोलते हैं इनइक्वेशन। क्या बोलते हैं? और इनइक्वेशन में दो चीजें याद रखनी है, क्या? कि दोनों तरफ माइनस काट दिया, काटने का मतलब माइनस वन से आपने डिवाइड कर दिया या मल्टीप्लाई कर दिया, तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, साइन चेंज हो जाएगा। दूसरी चीज बताता हूं, जैसे ये अब कौन बड़ा है इसमें, थ्री, अगर मैं रेसिप्रोकल कर दूं तो वन अपॉन थ्री और वन अपॉन टू, अब कौन बड़ा है, तो साइन चेंज हो जाएगा। याद रखेंगे कि साइन कब कब चेंज होता है, कि जब हम क्या करते हैं, माइनस से मल्टीप्लाई या डिवाइड कर दें और क्या कर दें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन का लास्ट स्टेप ही मैं एक्सप्लेन कर रहा था। तो मैंने यहां पर क्या किया, माइनस से माइनस को कैंसिल किया, और जैसे मैं माइनस कैंसिल करूंगा साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। आंसर मैच कर लो, आंसर मैच हुआ कि नहीं हुआ? अब इसमें देखो दोनों था, अगर आपने आंसर, अगर साइन चेंज नहीं किया होता ना तो आपका आंसर गलत हो जाता, तो क्या हो जाता आपका आंसर, डी हो जाता। और अभी आपका आंसर क्या है, डी है, तो D is the right answer. Okay, question number कितना आ गया, एट। क्या कहता है, एट नंबर है x equal to m is the one solution. किसका सॉल्यूशन है? क्वेश्चन नंबर है एट। इक्वेशन बोलो क्या है, minus five x plus m equal to, देखो कोई लॉजिक नहीं है, कोई भी लॉजिक, यहां प्लस है और यहां ये लो, अब ठीक है। अब आप कुछ नहीं करना, आपने कोई लॉजिक नहीं है, कोई फार्मूला काम नहीं कर रहा, रीडिंग काम करेगी। क्या काम करेगी? क्वेश्चन पढ़ो बेटे, कहता है x equal to m, if x equal to m, x क्या कह रहा है, मैं m के इक्वल हूं, I am x and I am equal to m, मतलब x की जगह पर क्या पुट कर दो, कर दो, ठीक है। यानी क्वेश्चन खुद कहना चाहता है कि जो x है वो क्या है, m है, तो बाय पुटिंग, पुट कर दो, क्या कर दो, पुट, x की जगह पर m, क्या बनेगा, टू एम स्क्वायर प्लस कितना, फाइव एम और माइनस एम, क्या बना, two m square plus four m, common बोलो टू एम। वैसे भी आपको मैंने एक लॉजिक भी बताया था, नहीं नहीं वो भी नहीं करना बेटे, सुनो, अरे वेट वेट वेट, मैंने ये बताया था, एक मैंने थर्ड नंबर पॉइंट लिखाया था कि in a quadratic equation if c equal to zero, अगर किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का कांस्टेंट नहीं होता है तो उसके जो रूट्स होते हैं they are the zero and minus b upon a, ऐसा लिखा है। अभी आपने थ्योरी लिख तो लिया लेकिन आप उसे अप्लाई नहीं कर रहे हैं। जब आप उसे अप्लाई करेंगे ना तब क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपके लिए एकदम इजी हो जाएगा। तो पहले तो रट्टे मारो सारी थ्योरी पे। तो अब आपको जैसे देखा इसमें सी नहीं है, तो अगर सी नहीं है तो m की वैल्यू क्या होगी, एक तो जीरो होगी और एक होगी minus b upon a. B कौन होता है, ये फोर और ए। आंसर मैच करो, जीरो कॉमा माइनस टू आ गए। कौन सा ऑप्शन आ गया, ये लो जी, सॉल्व हो गया। इफ इन एट में एक solution then it means m is a root of that equation. हाँ मैंने भी यही बताया कि x की जगह m पुट कर दो क्योंकि वो उसका रूट है। ओके, एट के बाद किस पे आ जाओ, नाइन पे। हाँ पढ़ा नाइन नंबर पढ़ लिया आपने, गुड वेरी गुड। बोलो क्वेश्चन क्या है, X square plus plus one equal to, ध्यान से समझना मेरी बात, क्या कहता है ये आगे, कहता है इसके जो रूट्स हैं वो कौन है, पी और क्यू हैं, जिनको मैं अल्फा और बीटा लिखता हूं उसको ये क्या लिख रहा है, पी और क्यू। फिर क्या कहता है, P Q plus Q Q. कैसे सॉल्व करोगे, सुनो, आप फॉर्मूला लगाओगे कौन सा, जो मैंने लिखाया था, ऐसे नहीं करना, और भी इजी मेथड है मेरे पास, अगर आप समझ लेते हो तो। आप इसको ध्यान से देखो, देखा, देख क्या है ये, है ये गाना गा रहा है, अरे दीवानो मुझे पहचानो मैं हूं कौन, कौन हूं मैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर हूं, यानी ये किसका होल स्क्वायर है, यस का होल स्क्वायर। समझ में आई बात? होल स्क्वायर का मतलब होता है बेटे राइट इट टू टाइम। ये कहता है मुझे दो बार लिखो, तो x इक्वल टू क्या है, माइनस वन, और दूसरा भी क्या है, माइनस। इसका मतलब वो कहता है रूट्स क्या थे, किसकी वैल्यू चाहिए, पी क्यूब की, और किसकी, तो पी कौन है, माइनस वन, और क्यू भी कौन है, उलझ जाते आप अगर दूसरे वाले कंसेप्ट में लग जाते तो। माइनस वन और माइनस वन क्या है, ये लो सॉल्व हो गया। कितने नंबर क्वेश्चन था ये, बहुत प्यारा सॉल्यूशन दिया मैंने तुम्हें, ठीक है। नाइन के बाद किस पे आ जाओ, टेन पे आ जाओ। टेन है ना वो थोड़ा टेढ़ा है, टेढ़ा है पर मेरा है। <laughs> क्वेश्चन नंबर कितना है ये, टेन है।
हाँ जी, लास्ट स्टेप क्या लिखा है सर सेवन नंबर क्वेश्चन में? बेटा एक्सप्लेन कर दिया था मैंने आपको कि उसमें क्या होता है कि साइन जो है वो चेंज कर देते हैं जब दोनों तरफ हम क्या करते हैं, माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, इसमें कौन सा ऑप्शन था? B. Okay, ten number question पे आओ। कहता है alpha beta are the roots of, किसके रूट्स हैं अल्फा बीटा? थोड़ा समझना मेरी बात। देखो इक्वेशन जो है ना, इक्वेशन वो क्या है? X square is equal to x plus one. ध्यान से समझना। और इसके रूट्स कौन है? अल्फा और, क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं alpha square is equal to alpha plus one और beta square is equal to beta plus one, ऐसे लिख सकता हूं क्या? क्यों लिख सकता हूं? क्यों? मेरे बाप की सरकार चलती है कि जो चाहे वो लिख दूंगा, जहां चाहे वो लिख दूंगा। रीजन बताओ। हैं? हाँ, जैसे इससे पहले क्वेश्चन आया था उसने क्या बोला था, x equal to m is a root, तो आपने x की जगह क्या रख दिया था, m रख दिया था। तो अल्फा और बीटा क्या होते हैं, रूट होते हैं। लेकिन इसका फायदा क्या है, फायदा बताता हूं। इसने आपसे क्वेश्चन क्या पूछा है, alpha square upon beta minus कितना, तो अगर मैं इसको एलसीएम लेता तो अल्फा क्यूब बन जाता, और जितनी ज्यादा पावर उतनी बड़ी मुसीबत। तो इसलिए मैंने क्या किया, अल्फा स्क्वायर की जगह क्या पुट कर दूं मैं, तो ये बन गया alpha plus one upon beta, और ये क्या बना, बीटा प्लस वन अपॉन, बात समझ में आ रही है? ओके, अब क्या करें, एलसीएम ले, एलसीएम बोलो कितना हो गया, हाँ, अल्फा स्क्वायर प्लस अल्फा, इतनी जल्दी थोड़ी मरेगा ये क्वेश्चन, ठीक है ना, बहुत जान निकाल देगा सॉल्व होने से पहले। माइनस बीटा अपॉन क्या, समझ आ गया। अब आपको दो चीजों की जरूरत पड़ेगी, ध्यान से देखो। एक तो आपको चाहिए alpha square minus beta square, यही चाहिए ना, और एक आपको चाहिए अल्फा माइनस बीटा, और अपॉन में कौन है, इनकी जरूरत पड़ेगी। आप आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखो हाँ, क्या करें, क्या कॉमन ले लूं, हाँ ये भी कर सकता हूँ, लेकिन अल्फा माइनस बीटा तो चाहिए ही ना। तो पहले मैं एक बार यहाँ चलूँ, देखो इस इक्वेशन को मैं क्या लिख सकता हूँ, X square minus X plus sorry minus one equal to, अब इसमें ए कितना है वन, बी क्या है और सी कितना है, यही है ना। हटा दूँ क्या इसको, वापस लिख देंगे इसमें क्या है। और मुझे दो चीज़ों की जरूरत थी, एक मुझे चाहिए अल्फा प्लस बीटा, क्या होता है minus B upon A, right, alpha beta C upon A, तो ये कितना बना प्लस का वन, और ये क्या बना माइनस का। और एक मैंने आपको अल्फा माइनस बीटा का फार्मूला दिया था, क्या दिया था, अल्फा प्लस बीटा का माइनस टू अल्फा फोर था क्या, देखो यार मैं ही भूल गया, फोर अल्फा बीटा का यही था ना। अब अल्फा प्लस बीटा वन है तो वन का स्क्वायर वन हो गया फोर, और ये कितना है माइनस वन, कितना बना बोलो अंडर रूट फाइव। एग्री? नहीं आंसर तो यही है, लेकिन वहाँ पर वैल्यू पुट करनी पड़ेगी ना, वो वापस लिखना पड़ेगा। अभी समझा देता हूँ मैं आपको, इसलिए मैंने हटा दिया था कि दोबारा फिर से आप कैलकुलेशन समझ लें। यहाँ तक लिख लिया है? क्वेश्चन क्या था? तो alpha beta are the roots of the equation. Roots का मतलब they are the values of x, और एक्स की वैल्यू को एक्स की जगह पर रख सकते हैं। तो मैंने एक्स की वैल्यू को अल्फा को और बीटा को एक्स की जगह पर रख दिया, उससे क्या हुआ कि मुझे पावर कम करने में हेल्प मिल गई। हाँ हो गया। कई कई क्वेश्चन इसमें बहुत टिपिकल है एक्चुअली। लिख लिया? एहसान आपका मेरे ऊपर। <laughs> एक बार सारा ही दोबारा लिख दूँगा मैं। अरे क्या हुआ, ये कहाँ से आ गया? अच्छा चलो, कितने नंबर था ये? तो इस पेज पे इलेवन आ जाएगा अभी देखो, फिर टेन बताता हूँ। क्वेश्चन समझना बहुत मस्त है। क्या है बोलो?
फाइव एक्स स्क्वायर प्लस कितना है? और प्लस पी इक्वल टू यही है। अब क्वेश्चन पर बेटा क्या लिखा हुआ है? रूट्स आर, और मैंने कंडीशन लिखवाई थी आज ही, ए इक्वल्स टू सी। वाह यार मजा आ गया। ए इक्वल्स टू ए कितना है? फाइव, सी कितना है? आंसर आ गया। वो तो बेटे बात लॉजिक की होती है ना। अब अगर मुझे याद है ए इक्वल टू सी तो मैं फटाफट कर दूँगा क्वेश्चन, कोई दिक्कत ही नहीं है। रेसिप्रोकल के लिए इतना इजी कंडीशन है ऑलरेडी हमारे पास कि ए किसके इक्वल होता है, सी के इक्वल होता है, तो इसका आंसर जो है वो तुरंत ही बन गया। और ये लो, कोई दिक्कत नहीं। अब क्वेश्चन नंबर कितना, टेन। अब इसके बाद मत पूछना, धीरे धीरे बता दूँगा, कोई बात नहीं है। अच्छा ठीक है, चल ये भी मान लेता हूं तेरी बात। एक और क्वेश्चन था यार रेसिप्रोकल वाला, कहाँ है ढूंढो ना, नहीं मिला। ये रहा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी इतनी जगह में आ जाएगा ना, ट्वेंटी आंसर ही बता दिया। वाह यार वाह गजब। क्या है twenty seven, three x square minus fourteen x plus कितना है इक्वल टू, और रूट्स कैसे हैं इसके, रेसिप्रोकल में क्या होता है, A is equal to C, A कितना है और सी कितना है, ऑप्शन बोलो। ये बहुत मस्त क्वेश्चन है यार, ये याद है आपको। और उससे पता है क्या होता है, उससे कुछ होता जाता नहीं है, जो आपको आता है वो तो सबको ही आता है ना। क्वेश्चन तो ऐसा आना चाहिए जो हमारी क्लास वालों को आता है ना। <laughs> चलो अब चलते हैं टेन पे। अब आप ध्यान से समझ लेना, X square is equal to x plus one, इसको आप लिखो x square minus x minus one, ऐसे तो लिख सकते हैं। अब ए क्या है, वन, बातें नहीं बेटा, कोई बात कर रहा है क्लास में, माइनस वन, सी कितना है माइनस वन, ठीक है ना। पूरी क्लास को पनिशमेंट मिलेगा शायद आपकी ना।
minus B upon A क्या आ जाएगा? वन। अल्फा बीटा क्या आ जाएगा? सी अपॉन ए क्या आ गया? हो गया। और हमें क्या चाहिए था? Alpha minus beta. Alpha minus beta का फार्मूला होता है अल्फा प्लस बीटा का minus four alpha, right. Alpha plus beta कितना है? वन का स्क्वायर वन, और अल्फा बीटा कितना है? Minus one. क्या आपको मेरी बात समझ में आई? अल्फा बीटा कितना? माइनस। अब माइनस फोर और माइनस वन का मल्टीप्लाई फोर, और फोर प्लस वन कितना हो गया? फाइव आ गया, करेक्ट है। फिर मैंने बताया था कि मैं इसकी जगह अल्फा रख दूं तो अल्फा स्क्वायर क्या हो जाएगा और बीटा स्क्वायर कितना हो जाएगा? बीटा प्लस वन हो जाएगा, राइट। अब किसकी वैल्यू चाहिए? Alpha square upon beta minus beta square upon alpha, इसकी वैल्यू चाहिए ना, तो रख दो। है क्या करोगे? देखो वैसे तो मैं बहुत कुछ ही कर सकता हूं इसमें। पहले क्या करो, अल्फा स्क्वायर को लिख दो alpha plus one upon beta, beta plus one upon LCM लो, alpha square plus alpha minus beta square. यहां पर बच्चे गलती कर देते हैं, प्लस बीटा लिख देते हैं, ये माइनस इन दोनों पर अप्लाई होता है, ध्यान रखना। अपॉन में कितना, कोई प्रॉब्लम यहां तक? अब देखो बेटे, इसको लिखो अल्फा स्क्वायर माइनस कितना, beta square plus alpha minus, कोई प्रॉब्लम तो नहीं, अपॉन वाला खत्म, या बचा अल्फा बीटा की वैल्यू कितनी है, माइनस वन रख दो। क्या रख दो यहां पर, जिसकी वैल्यू आती जाए वो रखती जाओ। अब आगे चलो, alpha A square minus B square के फैक्टर क्या होते हैं, A plus B, A minus B, और ये कितना है, और अपॉन में कितना चल रहा है? कोई प्रॉब्लम नहीं, वैल्यू डाल दो। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है? वन। अल्फा माइनस बीटा की कितनी है? Root five. Plus alpha minus beta की वैल्यू कितनी है? प्लस कितना? Root five. Upon में कितना है? तो root five plus root five, two root, और साथ में क्या आएगा? माइनस। ऑप्शन बोलो कौन सा है? डी। ये था क्वेश्चन भयंकर। ये लो फोटो खींच लो ना। क्या हुआ? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आ जाओ। क्वेश्चन नंबर कितना? रीड करो ट्वेल्व। ऐसा है नहीं, धोखा है, धोखा है, जीरो नहीं है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन मैं लिखता हूं, क्या है नंबर बोलो उसका। Twelve. A plus B two C x square, यही है। फिर क्या है? Two A minus C x. Next C plus A minus two B, C plus A minus, देखो ऐसा क्वेश्चन है देखने में कि देखते ही लग रहा है कि यार ये A plus B plus C equal to zero होगा और इसका आंसर वन बनेगा, है ना। लेकिन वन टिक मत कर देना, टिक करने से पहले A plus B plus C zero है या नहीं है वो चेक कर लेना चाहिए अपने को। तो अपन चेक करते हैं। देखो ए प्लस बी माइनस कितना है? Two C. नेक्स्ट क्या है? Two A minus B minus C, फिर क्या है? सी प्लस ए और माइनस कितना है? यही है क्वेश्चन। अब देखो सी से सी कैंसिल हो गया, और क्या कैंसिल है यार? बी से बी, और कुछ है? कहा है से ए और ए टू ए और टू ए फोर ए हो गया, और माइनस का टू बी और माइनस का, यानी ये ज़ीरो नहीं है। इसका मतलब x का जो आंसर है वो वन नहीं है। समझ गए मेरी बात? जो मैंने आपको थ्योरी लिखवाई थी कि a plus B plus C equal to zero होता है तो एक आंसर क्या होता है? वन होता है। इसका मतलब इसका आंसर वन, तो ऑप्शन ए आपका फेल हो गया। अब क्या बचा? B. Hit and trial method से ए तो फेल हो गया। अब मैं बी को ट्राई करता हूँ। बाई पुटिंग, जब वन नहीं है तो अब मैं x की जगह पर क्या पुट करूँ? बहुत खतरनाक हो जाएगा। हाँ नहीं हो गया बस माइनस, क्योंकि आंसर एक एक ही दिया है ना। अब माइनस वन पुट करेगा तो माइनस वन का स्क्वायर क्या होता है? प्लस वन, तो ये रहेगा a plus B two C, और ये माइनस एक्स की जगह माइनस वन रखोगे तो minus two A plus B और प्लस सी, और c plus A minus two B. करो सॉल्व। ए और ए टू ए और minus two A zero, B और B two B minus two B zero, C और C two C minus two C कितना हो गया? तो ये इसका आंसर। कौन सा ऑप्शन आ गया? तो अभी भी ये बहुत महँगा नहीं है, थ्योरी फिर भी काम करती है कि भाई अगर x equal to one answer नहीं है तो then try the minus one, क्योंकि टू और माइनस टू तो देखकर ही लग रहा था कि हो सकते नहीं। क्वेश्चन नंबर आ गया थर्टीन पे आ जाओ। देखो थर्टीन है, क्वेश्चन रीड करो, थर्टीन पढ़ लिया। देखो पढ़ने के बाद ये बताओ मुझे ए कितना, A one, what is B, next C is, ये तो पता लग गया आपको, चलो गुड। अल्फा प्लस बीटा कितना होता है, करेक्ट लिखा मैंने, माइनस बी करोगे तो एट अपॉन वन हो जाएगा। अल्फा बीटा कितना आ गया बोलो, एम, कोई प्रॉब्लम? आगे रीड करो क्वेश्चन क्या कहता है, बस इसी सेंटेंस को अच्छे से पढ़ना है। हाँ रीड किया, क्या कह रहा है बोल, उसको मैथमेटिकल फॉर्म में कन्वर्ट करके बोलो। एक मिनट एक मिनट, हाँ दोबारा बोलो। नहीं।
हाँ और कोई बताओ, कोई ना कोई बहुत सही चीज बोलेगा, बस क्वेश्चन का आंसर लिख दूँगा एकदम सिंपल है बेटे। कहता one root is four more than the other, alpha minus beta equal to four. नहीं समझे? वो कहता one root is four more than the other, अगर इसका मतलब उनका डिफरेंस कितना है, फोर है। क्योंकि आप समझे नहीं, मेरे पास क्या है, मेरे पास अल्फा माइनस बीटा का फॉर्मूला है ना, तो मैं क्वेश्चन कैसे इजीली सॉल्व कर सकता हूँ। तो मुझे पता लगा जब मैंने क्वेश्चन रीड किया कि अल्फा माइनस बीटा किसके इक्वल है, फोर के इक्वल है, यानी alpha minus beta equal to four. और इसका फार्मूला क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus four alpha beta under root is equal to होता है ना। अब अल्फा प्लस बीटा कितना है, एट, यही कर दूँ क्या, एट का स्क्वायर क्या हो गया, माइनस फोर अल्फा बीटा कितना हो गया, four m equal to root हटा दिया तो राइट साइड का क्या हो गया, सिक्सटीन, और sixty four minus sixteen, four m equal to forty eight, और एम कितना आ गया, ऑप्शन मैच करो, ऑप्शन कौन सा आ गया, क्या समझ आया नहीं आया, क्या किया मैंने यहाँ पर, स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो रूट इधर से हट गया और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और अल्फा प्लस बीटा एट था, तो एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर और माइनस फोर एम, तो इससे आपका क्वेश्चन जल्दी हो जाएगा। ठीक जी, read the next, read the next fourteen number question आप अपने आप कर लेना, लिख लो हिट एंड ट्रायल मेथड से, किससे कर लेना, इजी पड़ेगा। अगर आपको ओरिजिनल सॉल्यूशन कराना है तो वो मैं वो भी कर दूँगा, बट आपको किससे इजी पड़ेगा, हिट एंड ट्रायल से। देखो आप ध्यान से देखो, सब मिलाकर के चार ही चीजें, प्लस का फोर पी, माइनस का फोर पी, प्लस का थ्री पी और माइनस का, पहले फोर पी रखना, क्या रखना पहले, अगर आंसर आ गया तो ठीक है, नहीं तो फिर माइनस फोर पी रखना। वैसे थ्री पी और माइनस थ्री पी, तो उसमें से आंसर आपके बन जाएँगे। किससे सॉल्व करोगे, हिट एंड ट्रायल से जल्दी हो जाएगा। कौन सा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। फोर्टीन के बाद आप किस पे आ जाओ, देखो फोर्टीन आप करेंगे, यूज करेंगे हिट एंड ट्रायल।
फिफ्टीन पे आओ। आज स्लो चल रहा है थोड़ा सा ना, इसका सॉल्यूशन चाहिए, क्या है ये बोलो। सिक्स एक्स, इसको भी आप हिट एंड ट्रायल से कर सकते हो वैसे। अब देखो एक मिनट मेरी बात समझना, हिट एंड ट्रायल में भी सबसे बेस्ट क्या है, ऊपर सिक्स है, ऊपर क्या है और नीचे क्या है। अगर एक्स की जगह टू रख दूं तो टू प्लस वन थ्री हो जाएगा और थ्री से सिक्स कैंसिल हो जाएगा। I think question का आंसर जल्दी आ जाएगा। समझ में आ गई बात ना। तो आप एक तो क्या रखेंगे, टू रखेंगे, और फिर टू के साथ में एक थ्री और एक माइनस थ्री है, तो टू के बाद थ्री रख लेना। तो इसको भी आप सॉल्व कर लेना कैसे, हिट एंड ट्रायल से। किसको, फिफ्टीन। मर्जी आप कुछ भी रखो, हाँ देख लेना। क्वेश्चन नंबर कौन सा आ गया, सिक्सटीन पे आओ। क्या है सिक्सटीन नंबर, देखो एक्स इजी है, एक्स स्क्वायर प्लस कितना है, नाइन एक्स, आगे बोलो plus eighteen is equal to six minus, कर सकते हो अपने आप ही, फैक्टर ही हो जाएगा x square plus thirteen x, कितना हो गया, plus twelve equal to zero. अरे यार सॉल्व भी हो गया, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, एक फैक्टर वन हो जाएगा और एक फैक्टर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। आंसर देखो कितना आ गया, minus one comma minus twelve, यही है। सिक्सटीन के बाद कौन सा आ गया, सेवनटीन, अपने आप कर सकते हो, कर सकते हो तो फटाफट फैक्टर बताओ, सेवनटीन के फैक्टर बताओ। Nine eight, good, nine eight जिसने बोला गुड, हो गया। क्वेश्चन नंबर कितना आ गया, एटीन पे आ जाओ, थोड़ी स्पीड तो बढ़ी। एटीन देखो क्या है, बोलो, थ्री इंटू क्या, हम्म, हिट एंड ट्रायल से भी इसमें बहुत वक्त लग जाएगा, समझ गए ना। एक मिनट इसको मैं देखता हूँ, ये हो जाएगा देखो थ्री इंटू क्या है, three x square plus fifteen upon, okay फिर हाँ plus nine is equal to क्या है।
टू एक्स स्क्वायर प्लस कितना? नाइन्टी सिक्स अपॉन और प्लस, हाँ क्या बोल रहे थे आप, कुछ बोल रहे थे, यहाँ से कोई आवाज आ रही थी, एलसीएम ले लेंगे, है ना? सीधा सीधा एलसीएम अगर ले लिया ना इसमें तो बर्बाद कर देगा ये तुम्हें। ये जैसा दिख रहा है वैसा है नहीं, आप समझो थोड़ा आराम से करना है इसको। देखो इसको लिखो थ्री टू जा सिक्स, समझ आ गई बात? और फिर देखो three x square plus fifteen है ना, और टू टू जा four x square plus two nine जा eighteen upon two, left side हो गई two x square plus seven six जा फोर्टी टू, नाइन्टी सिक्स और फोर्टी टू कितना हो जाएगा जल्दी बोलो, वन थर्टी और अपॉन में क्या आ गया सेवन, फोर और three seven x square plus thirty three upon two और two x square plus one thirty eight upon कितना सेवन सेवन जा forty nine plus two three one four x square plus two seven six, इधर लाओ forty five equal to forty five, x square is equal to one, x is equal to plus minus one. Answer देखो, समझ आया? सही है, कुछ टेक्निकली सॉल्व किया, पहले लेफ्ट को लेफ्ट में, राइट को बाद में क्रॉस मल्टीप्लाई किया, ठीक है ना। तब हिट एंड ट्रायल में भी इतना टाइम लग जाता आपको, क्योंकि ऑप्शन सी था ना, तो आपको टाइम लग जाता, तो बेटर यही था कि आप इसको आ जाएगा। ठीक है, आपके पास कैलकुलेटर भी तो है, मेरे पास तो है नहीं ना, कर सकते हो, यू कैन ट्राई। 19 पे आ जाओ, रीड द 19, रीड द 19, पढ़ो, हटा दो इसको, पढ़ा 19 क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस क्या a plus b into x plus कितना इक्वल टू, दिमाग लगाओ, लगा दिया, क्या लगाया, देख, ये कोई फार्मूला है जो मैंने लिखवाया है, अल्फा प्लस बीटा वाला, गुड। तो उस फार्मूले का क्या मतलब होता है? उसका मतलब ये होता है कि if alpha and beta are the roots of the equation then equation is this. तो इसका मतलब इसमें अल्फा का काम कौन कर रहा है? ए, और बीटा का काम कौन कर रहा है? देखो अल्फा बीटा क्या होते हैं? एक्स की वैल्यू ही तो होते हैं। तो अब वो वैल्यू ए और बी है, आंसर चेक करो, सॉल्व हो गया, खत्म। अगर फिर भी आपको लगा कि नहीं समझ में आया तो फैक्टर कर लो। देखो कैसे करो, मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर माइनस कितना, minus b x plus equal to common बोलो एक्स माइनस ए, कॉमन बोलो क्या आ गया x minus b. Now the factor क्या कर, कुछ कर दिया ना, one bracket is a, other is equal to x equal to क्या आ गया, आप ऐसे लिख दो, आपको जो भी पसंद आए उससे आप सॉल्व कर दो क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कितना है, और इसमें ऑप्शन ए था, इसमें कितना ऑप्शन था ए, और ये क्वेश्चन नंबर था। अब आ जाओ ट्वेंटी पे। ट्वेंटी को आप ध्यान से देखो, देखा क्या है, रूट है, रूट नहीं है, they are the reciprocal to each other. देखो ध्यान से, एक x upon one minus x है और दूसरा क्या है, one minus x upon x है, तो वो क्या है एक दूसरे के, तो क्वेश्चन बन गया y plus one upon y is equal to thirteen upon six comma here y किसको लिया आपने, under root x upon one minus x को वाई लिख लिया, तो दूसरा क्या बन गया one upon y, y square plus y और अपॉन में कितना वाई और थर्टीन अपॉन सिक्स। सॉल्व करो अब, ठीक है, six y square plus six equal to क्या बना, six y square minus thirteen y equal to, करो सॉल्व, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स और नाइन फोर जा, तो six y square Minus nine y minus four y plus six equal to, सही हो गया। फैक्टर बोलो कितने आए? थ्री वाई, तो क्या बचा? टू वाई माइनस थ्री, और फिर माइनस टू कॉमन लिया तो two y minus two y minus three. Now one bracket is two y minus three और three y minus two is equal to, एक से ही लिख लो कोई दिक्कत नहीं है। वाई कितना आएगा? थ्री वाई, और वाई क्या है? एक्स अपॉन, तो रूट हटाओगे तो नाइन अपॉन फोर आ जाएगा, तो four x equal to nine minus nine x, x equal to nine by thirteen. Answer है? क्या बात है, नहीं है, कोई बात नहीं, नहीं दिया उसने आंसर तो सही है। तो एक तो यहां से देखो y की वैल्यू कितनी आएगी, थ्री अपॉन टू, और यहां से y कितना आएगा, टू बाई थ्री, करेक्ट है। Y कितना था, x अपॉन, और इसका whole square four upon nine, nine x equal to four minus four x, x equal to four by thirteen, answer है। अब मत मना कर देना, ऑप्शन ए आ गया, मतलब आंसर तो वो भी था लेकिन ऑप्शन में उसने नहीं दिया। क्या हुआ, कुछ पूछना चाहते हो? ट्वेंटी वन रीड करो फटाफट, रीड करो ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन रीड करो बेटा। दोनों के रूट इक्वल हैं तो एक काम करना, दोनों में डी इक्वल टू जीरो लगा देना। देखो फर्स्ट इक्वेशन क्या है, x square plus k x plus कितना, पहले आप इसमें लगवाओ, डी इक्वल टू क्या होता है, जीरो, बी स्क्वायर, बी कौन है, के, फोर ए सी, सही लिखा मैंने, के इक्वल टू टू फिफ्टी सिक्स का अंडर रूट, के की वैल्यू सिक्सटीन आंसर है, लेकिन आपको दोनों में देखना पड़ेगा, आप समझ गए ना। अगर पहले में भी सिक्सटीन आए और दूसरे में भी सिक्सटीन आए तो आंसर सिक्सटीन होगा, और अगर पहले में सिक्सटीन आ गया और दूसरे में सेवनटीन आ गया तो नन ऑफ these इसमें ऑप्शन नहीं है, इसलिए वैसे एक से ही कर देना चाहिए। हैं? नहीं, मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ कि इसमें ऑप्शन अच्छे नहीं है। अगर मैं होता इसकी जगह तो मैं ये ऑप्शन बनाता ही नहीं। मैं ऑप्शन ए रखता फाइव, क्या रखता? फाइव। फाइव पढ़ा आपने कभी? फाइव का मतलब होता है नल सेट, यानी कोई भी आंसर नहीं है, ठीक है ना। तो वैसे इसका आंसर इस तरह का होता है जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं, लेकिन ये इजी है, इसमें दोनों की वैल्यू ही कितनी है, 16 है। तो मैं दूसरा भी सॉल्व कर देता हूँ, क्या है बोलो? X square minus plus K equal to कितना है, जीरो। इसमें भी डी इक्वल टू जीरो और डी कितना हो गया, B square is equal to four A C. तो four K is equal to sixty four और sixty four upon four sixteen. तो इसमें आप ऑप्शन दे दोगे कौन सा, बी दे दो, option B, right. Read the 22 question number कौन सा पढ़ोगे, रीड करो फटाफट से, क्या है बोलो। Sir original method please of question number 17। Sir voice नहीं आ रही, ऐसा तो नहीं होना चाहिए, एक मिनट रुको। वॉइस नहीं आ रही, किसको नहीं आ रही? पूनम जी को आवाज नहीं आ रही है, ओके आप चेक करके देखो, मेरी तरफ से तो आवाज ओके है, और, और कोई बच्चा बता देगा तो पता लग जाएगा। हाँ नॉट 17, फिर बोल रहे हैं 14। 14 क्या था यार? 14 तो मैंने आपको बता दिया था, ओरिजिनल से करोगे आपको टाइम लग जाएगा, मैं बता दूंगा आपको ओरिजिनल, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं 14 सॉल्व कर दूंगा अभी, ठीक है ना। कल कर लेंगे, कल क्या मतलब है, अभी का टाइम हुआ, कल कल क्या है? अच्छा आप ऐसा कहना चाहते हो, ओह सो नाइस ऑफ यू, कितने अच्छे बच्चे हैं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है कितना, 22। सुनो 22 का मैंने कल लॉजिक बताया था कि if one root of the quadratic equation is a plus root b then other is a minus. अब देखो बेटे इसमें क्या दिया है, कहता है वन रूट इज कितना है, रूट फाइव, इधर देखो, देन अदर इज क्या हो जाएगा, two minus root five, correct है। अब अल्फा प्लस बीटा करो, कितना हो जाएगा, 4, क्योंकि ये तो कैंसिल हो जाएगा। अल्फा इंटू बीटा को समझो, यही मेन होता है इसमें। देखो ए प्लस बी और ए माइनस बी का मल्टीप्लाई क्या होता है, ए स्क्वायर माइनस कितना? बी स्क्वायर। क्या आ गया? Four minus five is equal to, सारा कुछ अवेलेबल है। Formula x square minus alpha plus beta x plus कितना? Alpha beta is equal to zero. X square minus कितना? Four x minus one equal to zero. Option बोलो बी। ये लो, सॉल्व हो गया। समझ आ गया? बहुत पॉपुलर क्वेश्चन होता है वैसे ही। ए प्लस रूट बी जब होगा तो उसका दूसरा क्या होता है? A minus root B. Twenty three पे आ जाओ। आ गए, क्या क्वेश्चन है बोल। पहली बात सुनो, ट्वेंटी थ्री डायरेक्ट अगर आप याद रख सकते हो तो मेरी बात याद कर लेना, नहीं कर सकते हो तो मैं सॉल्व कर दूंगा। देखो root six plus root six, यही क्वेश्चन है, प्लस रूट सिक्स, ऐसा कोई भी क्वेश्चन हो, कहां तक हो? इनफाइनाइट टर्म तक। ये ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। जैसे और क्या बन सकता है? रूट ट्वेल्व, क्या बन सकता है? रूट ट्वेल्व, और क्या बन सकता है? रूट ट्वेल्व। ऐसा नहीं है जैसे root five, root five, root five बन जाए, ऐसे नहीं बन सकता। इसका एक सिस्टम होता है, मेरी बात समझना। ये बन सकता है root twenty, root twenty, root twenty, root twenty बन सकता है। मतलब कुछ समझ रहे हो आप? क्या होता है, ये क्वेश्चन इस तरह से बनते हैं कि they are the product of two consecutive terms. जैसे सिक्स टू थ्री जा सिक्स होता है, ट्वेल्व ट्वेल्व ट्वेल्व, थ्री फोर जा ट्वेल्व होता है, इनमें से बड़े वाला आंसर होता है। जैसे सिक्स किस किस से बना है तो इसका आंसर थ्री आएगा, चेक कर लो। तो मैं जब पहली बार में बताता हूँ तब कहाँ होते हो, फिर बाद में लगता है और तो काम की चीज थी निकल गई, तो फिर तुम्हें जाग आती है ना। यही वाली बात है ना, फोकस रहा करो अच्छे से यार। मैंने क्या बताया कि मैं क्वेश्चन लिखा जैसे root six plus root six plus root six, फिर मैंने एक लाइन बोली कि यार ये ऐसा नहीं हो सकता जैसे root five plus root five plus root five, क्योंकि ये बहुत स्पेशल होते हैं, ये अलग तरह से बनते हैं। कैसे बनते हैं कि they are the product of two consecutive terms. जैसे टू थ्री जा सिक्स तो ये बनेगा, जैसे थ्री फोर जा ट्वेल्व तो ये बनेगा, या फिर बनेगा root twenty, root twenty, root twenty, root twenty. तो वो किसका प्रोडक्ट है? फोर का और फाइव का। इन सब में बड़े वाला आंसर होता है, जो बड़े वाला टर्म होता है वो आंसर होता है। यानी इसका आंसर क्या आएगा? थ्री आएगा, चेक कर लो। इसका आंसर क्या आएगा? फोर आएगा। है, एक मिनट, पहले मेरी बात जो मैंने बोली वो रट लो। अब वो कैसे आएगा वो मैं सॉल्व करके बता देता हूं। अब आप समझना इसका ओरिजिनल, लेकिन आप ये याद रखोगे तो आप सीधा आंसर कर दोगे ना यार, है ना। सोचने समझने के लिए तो बहुत टाइम है, लेकिन वहां तो उतना ही टाइम है ना जितना है।
लड़ने झगड़ने के लिए तो है, खूब है कि ये कैसे हुआ सर, क्या हुआ और ऐसे कैसे, मुझे तो नहीं समझ में आया और मैं तो नहीं मानती, ये काम तो नाटक चलते रहेंगे, लेकिन वहाँ नहीं चलेंगे ना बच्चे। तो याद कर लिया? गुड, वेरी गुड। अच्छे बच्चे वही होते हैं, जैसे टीचर कहता है वैसे मान लेते हैं। ठीक है, अब मैं समझा देता हूँ तेरे को। देख, रूट सिक्स प्लस कितना, रूट सिक्स प्लस क्या है, और ऐसे ये सीरीज चलती गई इनफाइनाइट तक। समझ में आ गया? लेट इसको आप x लिख लो चाहे y लिख लो, वो आपकी मर्जी है, लिख लिया। और ये क्वेश्चन नंबर 23 है और ये वो सेम क्वेश्चन है, एक बोरी गेहूँ जिसमें से निकाल लिया क्या, एक गेहूँ। अगर मैं इसको छिपा लूं तो फिर भी आप इसको क्या रूट रीड क्या करोगे, root six plus root six वही रीड करोगे। तो इसका मतलब x is equal to six plus, और ये पूरी की पूरी जो सीरीज है इसको पलट के क्या लिख दोगे, x। समझ आ गया? x square equal to क्या हो गया, x square minus x minus six क्या हो गया। अब इसका देखो थ्री टू जा सिक्स, अब माइनस वन कब आएगा, जब थ्री माइनस का होगा और टू, एक ये आ गया इक्वल टू, तो x की वैल्यू कितनी आ गई थ्री, और x not equal to minus two. Not equal to क्यों आया? हाँ निगेटिव में तो बनेगा नहीं ना, इसका आंसर नहीं बन पाएगा निगेटिव में, ठीक है ना, क्योंकि इसका जो ऑर्डर है वो निगेटिव की तरफ है ही नहीं, बार बार प्लस होता जा रहा है वो। हाँ हाँ, पर सिक्स इंटू टू से होगा नहीं ना, यहाँ देखो ट्वेल्व होगा तो उसके फैक्टर यहाँ तो माइनस एक्स ही होगा ना, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, उसके फैक्टर, तभी मैंने बोला कि उसके फैक्टर क्या बनेंगे फोर थ्री, और आंसर कौन होगा, बड़े वाला, क्योंकि छोटे वाला माइनस में जाएगा जिसको हम छोड़ देंगे। रूट फोर्टीन तो बनेगा ही नहीं क्वेश्चन, मैंने क्या बताया आपको, टू क्वेश्चन बनेगा क्या, six twelve twenty root forty two, हाँ जिसमें कॉन्जुगेटिव यानी क्वेश्चन स्पेशल तरह से बनता है, product of two consecutive terms से बनता है। और अगर कोई भी बनाना चाहते हो तो बना लो, उसको सॉल्व करने के लिए फिर क्वाड्रेटिक फार्मूला है, जैसे मैं आपको समझा देता हूँ, ये लो, ठीक है ना, एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन बता देता हूँ। जैसे सपोज कि अपने पास में क्वेश्चन हो रूट टू, समझ लेना आप इसको, है ना, नहीं रूट टू तो बन जाएगा यार, रूट टू तो टू इंटू वन होता है, टू आंसर आ जाएगा। कुछ और ले लो, थ्री ले लो, थ्री ले लो, थ्री प्लस कितना, थ्री, और प्लस क्या, थ्री, और कहाँ तक है, लेट किसके इक्वल रख दिया इसको? एक्स। बोलो क्या बनेगा? X equal to three plus x square equal to यही बना, x square minus x plus three equal to zero. A कितना है? ए बोलो वन, बी क्या है? माइनस वन, सी कितना है? थ्री, और बी माइनस थ्री है क्या सी? सही कह रहा है ये, कितना है? Minus three. B square minus कितना? Four A C, minus one का फोर इंटू वन इंटू क्या? माइनस थ्री, क्या आंसर आ गया? ट्वेल्व और वन थर्टीन। क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या होता है? X equal to minus b plus minus under root b square minus four A C upon two. Plus वाला रख लेना, प्लस वाला रख लेना और माइनस वाला छोड़ देना, तो ऐसे सॉल्व हो जाएगा ये। अगर क्या नहीं हुए इसके फैक्टर नहीं हुए, बट ये कभी आएगा नहीं, आएगा वही जो मैंने बताया, क्योंकि वो तो समझे नहीं। कंपटीशन में क्या होता है, डिजिट जो होते हैं वो पहले से सेट होते हैं, जो चीज नहीं बनेगी वो नहीं बनेगी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलो, ट्वेंटी थ्री हो गया। कहते हैं सर ट्वेंटी वन हो सकता है तो फिफ्टी वन भी हो सकता है, सर टू स्टार वन हो सकता है तो फाइव स्टार वन, अरे टू मल्टीप्लाई वन हो सकता है तो फाइव मल्टीप्लाई वन भी हो सकता है। अरे कैसे हो सकता है भाई, हैं? जब मैं बोल रहा हूं कि product of two consecutive terms होगा तब बनेगा, ये दोनों एक्सप्लेनेशन आपके सामने है कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो आपको ये वाला मेथड से सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ। क्वेश्चन नंबर क्या हुआ, क्या हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर को रीड करो। एक बोरी गेहूं, यही है ट्वेंटी फोर। सीरीज कहां से रिपीट हो रही है, हैं? आप कर लोगे होमवर्क? चलो ठीक है, लिखो फिर ट्वेंटी फोर। आप इसको एक लाइन लिख देता हूं, सॉल्व कर लेना। X equal to two plus one upon x, correct. आगे ये आपके लिए होमवर्क हो गया। ट्वेंटी वन, ट्वेंटी फोर हो गया। ट्वेंटी फाइव अपने आप करना, पढ़ो। टू प्लस रूट थ्री है, क्या है? टू प्लस अदर रूट क्या होगा?
इक्वेशन बना लेना और उसके बाद में पी और क्यू की वैल्यू आ जाएगी। ये कौन सा है? ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी सिक्स शायद मैंने सॉल्व करा दिया। ट्वेंटी सिक्स रीड करो, क्या है? रेसिप्रोकल वाला है। ट्वेंटी सिक्स अपने आप करें। रेसिप्रोकल में ए इक्वल टू सी होता है। ट्वेंटी सेवन करा चुका हूं, ट्वेंटी एट करा रहा हूं। कौन सा करा रहा हूं? ट्वेंटी ट्वेंटी एट को समझ लेना, तगड़ा क्वेश्चन है। रीड द ट्वेंटी एट क्या है बोलो? देखो समझना, सॉल्व करूं। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन रीड किया आपने, क्या दिया है? रेशियो। कहता है ratio of the roots is three ratio two. अब ऐसा मैंने कभी नहीं किया क्वेश्चन। अल्फा माइनस बीटा के अपन ने करे हैं, alpha minus beta equal to four था तो हमने किया। जब रेशियो आएगा, मेरी बात समझ लेना, ऐसा कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, कुछ भी रेशियो हो सकता है। तो आपको पता है कि जब रेशियो को ब्रेक करते हैं तो हमें एक कांस्टेंट लेना होता है, और वो कांस्टेंट क्या लेना होता है? एक्स। एक्स तो ले नहीं सकते, एक्स तो क्वेश्चन में ही है। के ले लो, अल्फा ले लो ना, बेस्ट है। हैं? ये दिया भाई, चलो ठीक है, लिखो फिर, लिखो roots are, roots are, ratio कितना है बोलो? थ्री रेशियो, तो थ्री के और टू के हो गए। रूट्स आर कहाँ है क्वेश्चन में के? ट्वेंटी एट, अच्छा के है उसमें, चलो कोई बात नहीं। रूट्स आर थ्री अल्फा। अब देखो दो चीजें हैं, एक होता है सम ऑफ द रूट्स और एक होता है product of the sum of the roots का फार्मूला बोलो माइनस बी बाई ए, तो कितना हो जाएगा? कितने नंबर क्वेश्चन था यार ये? माइनस के बाई ट्वेल्व, और ये कितना हो जाएगा? फाइव बाई, सही लिखा क्या मैंने? Six alpha square equal to five by twelve, alpha square equal to five upon कितना, सही है? Five alpha equal to minus K upon twelve, alpha कितना आ जाएगा? अल्फा गुड। अब यहाँ समझिए, ये अल्फा की वैल्यू इसमें डाल दूँ, कितनी वैल्यू है अल्फा की? माइनस के अपॉन का whole square is equal to five upon K square upon sixty. अच्छा ऐसे लिख दी, चल कितना मल्टीप्लाई हो जाएगा? Three six double zero five upon thirty six two जा थर्टी सिक्स हंड्रेड जा टू से फिफ्टी जा, सही है? क्रॉस मल्टीप्लाई टू फिफ्टी, के स्क्वायर हटाकर क्या लगा दो? रूट ट्वेंटी फाइव का फाइव रूट टेन। आंसर देखो क्या है, क्या आंसर है? ऑप्शन डी मैच हो गया। कैलकुलेशन समझ में आ गया? क्या किया सुनो, मैं, मैं बताता हूँ। मेन लॉजिक ये था कि जो कांस्टेंट होता है उसको एलिमिनेट करना होता है। तो जो मैंने अपनी तरफ से लिया वो कौन था? Alpha. Alpha is not the part of question, इसलिए मैंने इधर से अल्फा का वैल्यू फाइंड किया और इधर अल्फा का वैल्यू पुट कर दिया। तो अल्फा जैसे ही एलिमिनेट होगा वैसे ही आपका आंसर जो है वो अपने आप ही आ जाएगा। अगर आप ये बात याद रखेंगे तो अगर मान लो रेशियो फाइव की जगह सेवन भी हो गया तब भी आपका क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। कितने नंबर आ गया? रीड करो क्या है। कहता one root of the equation is two, put कर दो टू को, खेल खत्म, आंसर आ जाएगा। One root of the equation is two, तो क्या कहना चाहता है? I am the root, यानी I am the value of x, तो एक्स का जो वैल्यू है पुट कर दो तो क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, कितने नंबर है ये? ये आप खुद करेंगे योर सेल्फ प्लीज, आंसर ही आ जाएगा इतने में तो यार। आ गया, क्या बात है। आगे बढ़ा दूँ इसको, थर्टी पे आओ, थर्टी, बहुत अच्छे से समझना। देखो इससे आपको ये आइडिया भी हो रहा है कि किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। ये वही तो चल रहे हैं। क्या है बोलो? एक्स स्क्वायर प्लस कितना है इक्वल टू, अब देखो बेटा ए कितना है वन, बी क्या है वन और सी कितना है आर, और alpha plus beta minus B upon A और alpha beta C upon A, C upon A. किसका वैल्यू चाहिए?
cube plus formula देखो मैंने लिखा है, अल्फा प्लस बीटा का माइनस थ्री और इंटू, ऐसा कोई फार्मूला है क्या? अल्फा प्लस बीटा कितना है? माइनस, किसकी वैल्यू दी है? वैल्यू दे रखी है, ओके। तो फिर आप एक काम करो ना, wait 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 wait, alpha plus beta cube की वैल्यू कितनी है? माइनस सिक्स। अब ठीक है, अब फॉर्मूला लिख दो, alpha plus beta whole cube minus कितना? थ्री अल्फा बीटा और alpha plus beta is equal to, alpha plus beta कितना है? माइनस वन का whole cube minus three R, सही है, और माइनस वन इक्वल टू क्या है? तो ये कितना बना? थ्री आर मल्टीप्लाई हो गया ना, और माइनस वन को इधर लेके जाओ, माइनस फाइव, चेक करो, माइनस फाइव अपॉन क्या आंसर है? आ गया लो, इजी था। थर्टी वन रीड करो, थर्टी वन रीड कर लिया, थर्टी वन पढ़, क्या रेशियो है, कर लोगे पक्का? Your self लिख दूँ, अगर नहीं आता है कल पूछ लेना। कल वैसे भी मैंने क्यूबिक, क्यूबिक तो आधे घंटे में हो जाएगा, आप क्वाड्रेटिक का बचा हुआ डाउट पूछकर कल मैं इक्वेशन जो टॉपिक है वो आपका फिनिश कर दूँगा, और परसों मैं कॉम्बिनेशन परमुटेशन स्टार्ट करूँगा। हैं? थर्टी वन मतलब इतने काफ़ी है, मतलब टाइम क्या हुआ है? दस मिनट बचे हैं। नहीं मुझे पढ़ाना होता है, मैं, मैं आपको थर्टी वन और थर्टी टू कराऊँगा, थर्टी वन और थर्टी टू, अच्छा फिर थर्टी टू और थर्टी थ्री कराऊँगा। नहीं मैं बताऊँगा, उसके बाद आप सारे ट्राई करना फोर्टी फोर तक। नहीं मैं दो क्वेश्चन बता दूँ पहले, अब देख ले कितना टाइम लगेगा, मैं अगर आप चुप रहोगे तो मैं अभी कर देता हूँ।
थर्टी टू देखो, ध्यान से समझना थर्टी टू को। बहुत मुझे भी बड़ा पसंद है ये क्वेश्चन। क्या है देखो, पी एक्स स्क्वायर क्या है, यही है ना, P x plus Q x और प्लस कितना इक्वल टू, और देखो ये कहता है कि वन रूट इज आर, इसमें से एक रूट कौन है, आर, तो दूसरा बताओ। अब मेरी बात सुनो, देखो क्या होता है, रूट क्या होते हैं, अल्फा बीटा, लेकिन ये कहता है उनमें से एक आर है, तो इसका मतलब रूट्स क्या हुए इसके, आर बीटा। क्या मेरी बात समझ में आई? किसी भी इक्वेशन के रूट क्या होते हैं, अल्फा बीटा, लेकिन कहता है वन रूट इज आर, उनमें से एक आर है, तो जो अल्फा है वो आर हो गया और बीटा जो हो गया बीटा। फाइंड द अदर, मतलब क्या चाहिए आपको, बीटा। अब देखो प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स का फार्मूला क्या होता है, सी अपॉन ए, और आर से कैंसिल हो गया तो बीटा क्या आ गया, यही आंसर है ऑप्शन सी। क्या मेरी बात समझ में आई? इजी था। नेक्स्ट है, एक और बोला था थर्टी थ्री, थर्टी देखो ए एम होता है arithmetic mean alpha plus beta upon two, और ज्योमेट्रिक मीन क्या होता है, थर्टी फोर है क्या, तो थर्टी थ्री अपने आप कर लेना, वो कर सकते हो आप। थर्टी फोर नंबर रीड करो, क्या है थर्टी फोर रीड करो, कहता है A M is eight, A M कितना है और जी एम कितना है, देखो ए एम एट है और जी एम फाइव है, तो अल्फा प्लस बीटा क्या आ गया और अल्फा बीटा क्या आ गया, स्क्वायर कर दो twenty five, x square minus alpha plus beta x plus, यही फार्मूला होता है, एक्स स्क्वायर माइनस कितना और प्लस और इज इक्वल टू आंसर आ गया। थर्टी फाइव और कर देता हूं।
ये लो। <laughs> क्वाइट एक और कराए तो। क्वेश्चन रीड करो। रीड कर लिया। ए कितना है? ए बोलो। ए बी सी क्या क्या दिए? Two three seven. Alpha plus beta बोलो। Minus B upon A. Alpha beta बोलो। Okay. Alpha square plus beta square का फार्मूला आता है। अल्फा प्लस बीटा का minus, good. Alpha plus beta का होल स्क्वायर बोलो। Nine upon four, two multiply seven upon two, two से गया टू, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, नाइन में से ट्वेंटी एट माइनस करो, माइनस नाइनटीन अपॉन, बोलो क्वेश्चन क्या है, क्या पूछा है आपसे? अल्फा बीटा, यही पूछा था क्या? और क्या है? अल्फा माइनस वन क्या बनेगा? Alpha upon beta, beta upon LCM ले लो, alpha square plus beta square upon alpha square plus beta square कितना है? नाइनटीन अपॉन फोर, और अल्फा बीटा कितना है? Seven upon two, two two जा फोर, कितना आ गया? Minus nineteen upon fourteen. Check करो ऑप्शन, ऑप्शन डी आ जाएगा। बहुत है। बुक किसका था? बुक
थर्ड वाला। अब आपका तो काम हो गया।
क्या फिर कहाँ शेयर होगा ये?
क्यू आर आ जाएगा।
कर दूं पक्का? फिर वहां से कट कर दूं? पक्का कर दूं? क्या आया? दोबारा करूं?
सर आपका तो हो गया।
इससे पीडीएफ शेयर हो जाता है। नाइस।
क्या मिटा रखे हैं? कौन सा मिटाया था? नहीं, वापस लिख दिए थे, कोई भी नहीं मिटाया था। वो तो जब वहाँ से दोबारा पूछा था ना, तब मिटा करके वापस किया था। चलो ठीक है, ओके।